हुआ ये बातको जो होता है इसके बहुत सारा बैनिफिट्स होते हैं तो Бहुत इसके दुरह की डिटॉक्स वाटर आपको बनाना बताऊंगी जो बहुत सबसे पहला है यह मैंने खीरे के कुछ टुकड़े लिये हैं आप आधा खीरा ले लिजिए और मुठी भर या थोड़ा ज्यादा मिंट लीव्स को दोकर इसमें डाल दीजिए आप पानी के एक जग में और इसमें आप पानी मिला दीजिए और इसको इंफ्यूज होने के पानी यूज करिए नहीं तो अगले दिन तक खराब होने लग जाता है पर दिन भर इसको पीए और इस तरह से इंफ्यूज होने रग दे बंद करके और उसमें और पानी आइड कर लीजिए जब आपको पीना है तो और इसका टेस्ट भी अच्छा आता है और इसके फाइद और आपका वाटर कंजंशन भी अच्छा हो जाता है और डाइजेशन के लिए सबसे बढ़कर बहुत अच्छा है तो यह तो हो गया खीरे और मिंट वाला पुदीने वाला हमारा डीटॉक्स वाटर जो दूसरा डीटॉक्स वाटर है वो उसके लिए मैंने लिए हैं पानी पीजिये और रोज बदल बदल करने टेस्ट का पानी पीजिये टेस्टी भी है है तो बस यह मैंने कुछ निम्बू के वेजिस काटे हैं और पुदीना जैसे मैंने खीरे वाले पानी मिलिया था वैसे लिया है और थोड़ा पानी लिया है बॉतल अब इन तीनों प्रेटार्ट के लिए मैंने डाली है क्योंकि सबसे सिंपल है इजी है और हर को इसको कर सकता है जरूर इसको ट्राय करिए यह बहुत ही आपको अच्छे रिजर्ट्स देगा और आप सिफ अच्छा खाना ही नहीं खाईए अच्छा मानी भी पीचिए तरह तरह का उसको भी आ आप आजमा कर देखिए कैसा होता है तो बस इसको मैंने मिला लिया है और इसको इंफ्यूस होने के लिए हम छोड़ देगे बंद करके और थोड़ देबत पानिया और मिला कर दिन भर पीजिए आप 7-8 गंटे कुछ नहीं होता है एक दम ठीक रहता है कर आप नहीं होता है और उसके बाद आपको और बनाना है तो आप और बना दीजे पर हां आप उसको रात भर मत छोड़िये जग में नी तो अगले दिन सुबह उसका कलर और टेस्ट बदल जाएगा तो आप थोड़े टाइम के लिए बनाईए दिन बर जितना पानी आप पी सकते पस आप उतना ही बनाईए वेस्ट मत करिये पानी और उसको पूरा खतम कर दीजिए इस को जरूर ट्राय करिएगा इस डिटॉक्स वाटर को और मुझे अपने कमेंट्स में बताईए कैसा लगा और अगर अभी तक आपने मेरे चानल को सब्सक्राइब ने किया तो प्लीज प्लीज प्लीज